दोस्तों अगर नब्बे के दशक की सबसे खूबसूरत अभिनेत्रियों का नाम लिया जाए तो इसमें सबसे पहला नाम करिश्मा कपूर का आता है जिन्होंने बॉलिवुड की कई एक से बढ़कर एक ब्लॉक बस्टर मूवीज दी हैं और उन मूवीज में अपनी दमदार के साथ साथ अपनी मधोश कर देने वाली नीली नीली आँखों से भी सभी को अपना दीवाना बनाया है जिनकी हर एक फिल्म को देखना दर्शक आज भी बेहत पसंद करते हैं लेकिन दोस्तों कि आपको पता है कि जहां अभिनेत्री करिश्मा कपूर की हर एक फिल्म को दर आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको करिश्म कपूर की उन चार फिल्मों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें इनकी बेटी समायरा कपूर देखना बेहत पसंद करती हैं तो अगर आप भी जाना चाते हैं उन चार फिल्मों के बारे में तो आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए तो फिर चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं उन चार फिल्मों की बारे में नमबर वन पर है जानवर साल 1999 में आई फिल्म जानवर तो सभी को याद ही होगी जो की बेहद इमोशनल ड्रामा मूवी थी जिसमें प्रेमी का सपना का किरदार बेहद ही खूबसूरती से निभाया था जिसे इनकी बेटी समायरा कपूर देखना बेहद पसंद करती हैं क्यूंकि इस फिल्म में उन्हें अपनी मा का किरदार काफी अच्छा लगा था साथ ही इनकी एक्टिंग भी समायरा कपूर को बहुत प ये समायरा कपूर की भी फेवरिट फिल्म है जो उन्हें बेहद अच्छी लगती है क्योंकि उन्हें इस फिल्म में अपनी मा की खूबसूर्ती और आमिर खान के साथ अपनी मा की जोड़ी बेहद ही पसंद आई है साथ ही साथ उन्हें इस फिल्म में गाने भी बहुत क्योंकि उन्हें इस फिल्म में अपनी मा करिश्मा कपूर का डांस और लाजवाब एक्टिंग बहुत अच्छी लगी है इसलिए इस फिल्म को समायरा कपूर देखना बेहत पसंद करती है और इस फिल्म की दीवानी है नमबर चार पर है बीवी नमबर वन कॉमेडी और रोमैन से भरपूर फिल्म बीवी नमबर वन को भी समायरा कपूर देखना बेहत पसंद करती है जो कि साल 1999 में टेली कास्ट हुई करिश्मा कपूर सल्मान खान और सुश्मिता सेन की तिगडी वाली फिल्म थी पर आपको बता दें कि समायरा कपूर अपनी मा की इस फिल्म को देखना इसलिए पसंद करती है क्योंकि इसमें इन्हें अपनी मा का अलग-अलग लुक काफी जादा पसंद आया है जो अपने हर एक अलग-अलग अन्दाज में नजर आई है जिसमें करिश्मा ने हर एक तर से जुड़ी ऐसी तमाम लेटिस्ट खबरों को हर रोज पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें